क्या आप जानते हैं कि जब बायोमेटल स्ट्रेट Coil को या बायोमेटल स्पाइरल Coil को या बायोमेटल हेलिकल Coil को हम हीट करते हैं तो उसमें एक्सपेंशन कैसे होता है? यदि आप नहीं जानते हैं तो यह वीडियो आपके ही लिए है। इस वीडियो ध्यान से देखिए। Hello everyone and welcome to YouTube channel of LK Industrial Solutions, जहां पर हम प्राइमरी ProcessInstruments के बारे में जानते हैं। यदि आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिल सके। नमस्कार, मेरा नाम RajeevVasudeva है। बत्तीस साल एक रिप्यूटेड इंस्ट्रूमेंट मैन्युफैक्चरिंग कंपनी के नॉर्थ इंडिया का बिजनेस इंटरेस्ट देखने के बाद पिछले दो साल से भी ज्यादा से मैं इंस्ट्रूमेंट ट्रेडिंग का बिजनेस कर रहा हूं। साथ ही इस मिशन पर निकल चुका हूं कि Process Industry में आने वाले जितने भी नए इंजीनियर्स और टेक्नीशियंस हैं उनको प्राइमरी ProcessInstruments के बारे में बता सकूं। इसी सीरीज में मैं अपने कई वीडियोस यूट्यूब पर अपलोड कर चुका हूं, जिनमें प्रेशर और प्रेशर MeasureingInstruments के बारे में मैंने आपको बताया, प्रेशर में यूज होने वाली एसेसरीज के बारे में मैंने आपको बताया, और पिछले कुछ वीडियोस से मैंने Temperature के ऊपर अपने वीडियोस रिलीज करना शुरू किए हैं, जिनमें मैंने Temperature के बारे में ऑलरेडी कवर कर लिया है और अब टेम्परेचर MeasureingInstruments को कवर कर रहा हूं, जिनमें बायोमेटल DialThermometer पर मैंने अपने कुछ वीडियोस ऑलरेडी रिलीज कर दिए हैं। और आज जो मैं टॉपिक आपके साथ डिस्कस करने जा रहा हूं वो है बायोमेटल टेम्परेचर सेंसिंग सिस्टम, जिसमें हम स्ट्रेट स्ट्रिप्स, स्पाइरल Coil और हेलिकल Coil के बारे में डिस्कस करेंगे। टाइम ड्यूरेशन की वजह से हमने अपना जो बायोमेटल स्ट्रिप्स का जो वीडियो था उसको बीच में ही विराम दे दिया था और आज हम उस वीडियो को आगे शुरू कर रहे हैं। जो पार्ट्स हमने कवर नहीं किए थे उनको कवर करेंगे। अभी हम बात करते हैं स्फेरिकल BimetalCoil की, जिसमें बायोमेटल एक ये हमने स्ट्रिप दिखा रखी है in form of spherical coil. इनमें metal with higher coefficient of ThermalExpansion जो है उसको स्ट्रिप के इनसाइड वाले पोर्शन में रखा जाता है और जो metal with lower coefficient of ThermalExpansion है वो आउटसाइड रखा जाता है, बाहर की तरफ को उसका फेस रहता है। इनका यूज हम TemperatureGauges में Temperature को मेजर करने के लिए करते हैं, जिनमें रूम Temperature हम मेजर कर सकते हैं, रेफ्रिजरेटर का Temperature हम इसके साथ में मेजर कर सकते हैं। स्पाइरल Coil का यूज करके जो हम TemperatureGauges बनाते हैं वो डिजाइन में एकदम सिंपल रहते हैं। अभी इसके बारे में जानने के लिए मैं आपको एक ये DialThermometer दिखा रहा हूं। इसमें जो Coil है वो स्पाइरल की तरह ट्विस्ट की हुई है और जो सेंसिंग पार्ट है और जो रीडिंग पार्ट है वो कॉमन है। अगर आप ये यहाँ पर बीच में देखेंगे तो ये स्पाइरल Coil है और जो इंडिकेटर है और जो हमारा डायल है वो भी साथ में ही है। तो ये एक कॉमन उसमें हमारा सेंसिंग पार्ट भी है और हमारा रीडिंग पार्ट भी है। जो इनर एंड है Coil का उसको हम हाउसिंग के साथ में ही फर्मली फिक्स कर देते हैं और जो दूसरा एंड है, जो ओपन एंड है, उसके साथ में हम एक पॉइंटर को अटैच कर देते हैं। जब Temperature चेंज होता है, जब Temperature इसमें बढ़ाया जाता है तो जो Coil है वो एक्सपेंशन की वजह से रोटेट करती है, जिससे जो उसके एंड पे लगा हुआ पॉइंटर है, ओपन एंड पे लगा हुआ जो पॉइंटर है वो मूव करता है। और जो हम रीडिंग है, जिसे पॉइंटर मूव किया तो उसके नीचे एक डायल पे कैलिब्रेटेड स्केल रहता है, जहां पर वो पॉइंटर जाके रुकता है उसके नीचे हम देख लेते हैं कि क्या उसका रीडिंग है। उसके हिसाब से हम कह सकते हैं कि ये Temperature इतना हमने गेज को प्रोवाइड किया है। TemperatureGauges जो स्पाइरल Coil के साथ में यूज किए जाते हैं वो स्पेस सेविंग होते हैं, क्योंकि उसमें सेंसिंग पार्ट है और रीडिंग पार्ट है वो कॉमन रहता है। TemperatureGauges जो इस तरह के रहते हैं जिसमें स्पाइरल Coil का यूज किया जाता है वो कॉस्ट इफेक्टिव भी रहते हैं। लेकिन एक इसमें प्रॉब्लम आती है कि अगर हमें किसी पाइप के अंदर का Temperature, जो पाइप के अंदर कोई फ्लूइड है, कोई वाटर लाइन है, उसका अगर हमने Temperature लेना है तो वो Temperature हम नहीं ले सकते हैं, क्योंकि इसमें जो सेंसिंग पार्ट है और जो रीडिंग पार्ट है वो कॉमन है। और अगर हम पाइप के अंदर इस गेज को माउंट करते हैं तो हम रीडिंग नहीं मेजर कर पाएंगे, और अगर हम गेज को पाइप के ऊपर माउंट करते हैं तो हम Temperature नहीं मेजर कर पाएंगे। अभी हम बात करते हैं कि ये जो SpiralBimetalCoil है ये फंक्शन कैसे करती है। ये एक मैंने नॉर्मल Temperature पर एक स्पाइरल आपको Coil दिखा रखी है।
जो ये स्पाइरल फॉर्म में Coil है, जब हम इसको हीट करते हैं तो ये एक्सपेंड होना शुरू करती है और जब उसको वापस नॉर्मल किया जाता है Temperature को, तो जो Coil है वो वापस अपनी पोजीशन में आ जाती है। वीडियो का ड्यूरेशन लंबा होने की वजह से आज का ये वीडियो जो है हम यहीं पर ही विराम दे रहे हैं और इसके आगे के पार्ट्स को हम अपने नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। मुझे उम्मीद है कि जो आज मैंने ये Bimetal Strip BimetalCoil के ऊपर जो आपको ये वीडियो दिया है, जो वीडियो आपको प्रेजेंट किया है, वो आपको पसंद आया होगा। यदि आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इसको लाइक कीजिए। अगर आपको लगता है कि इसमें कुछ इम्पोर्टेंट इंफॉर्मेशन है जो आप अपने कलीग्स को, अपने जो साथ में नए ज्वाइन होने वाले इंजीनियर्स हैं या नए ज्वाइन होने वाले टेक्नीशियंस हैं उनको दे सकते हैं, उनके किसी काम आ सकती है, तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करें। यदि आप हमारे साथ कनेक्ट होना चाहते हैं तो आप हमारे फेसबुक पेज पर हमारे साथ जुड़ सकते हैं। आप हमारे फेसबुक ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हैं। आप इंस्टाग्राम पर हमारे साथ कनेक्ट हो सकते हैं। आप लिंक्डइन पर भी हमें फॉलो कर सकते हैं। अगर आप हमें कांटेक्ट करना चाहते हैं तो आप हमारे मोबाइल पर हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। आप हमारे व्हाट्सएप पर व्हाट्सएप कॉलिंग के द्वारा या व्हाट्सएप मैसेज से हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। आप हमारे ईमेल आईडी पर भी ईमेल भेजकर हमारे साथ कांटेक्ट कर सकते हैं और आप हमारी वेबसाइट पर जाकर वहां पर एक कॉन्टैक्ट अस का फॉर्म रहता है, उसको फिल करके भी अपनी क्वेरीज भेज के हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। आप हमारे वेबसाइट पर जो ये Instruments के बारे में हमने कैटलॉग दिया हुआ है, उससे आप इन Instruments के बारे में और जान सकते हैं। जल्दी हम PrimaryProcessInstruments के अपने अगले वीडियो के साथ में आपसे फिर मिलेंगे। तब तक वीडियोस देखते रहिए, सीखते रहिए, इंप्लीमेंट करते रहिए। जय हिंद, धन्यवाद।